पूरा सिस्टम यहां अर्याना में लगने वाड़ा है, और भाइ खोल ही चुनोती है, जिस मतम हो इस तुनमूल नरोग के दिखाई हो, और जो पापी है वो भाई त्यार रही हो पापी, दुराचारी, अत्याचारी जिसने आई जरियाना का सोचन किया, जरियाना को लूटने का काम किया, अब उनकी खेरनी, हम जब अखेले ही इन पापियों को खतम करने का संकल्प और बेडा उठाए हुए थे, हम तो शेड़नी हमारे साथ है, कर देंगे ना कांग्रेस चामिल थी, वो तो हम कर दिया, उनने काम कर दिया, अब बीजेपी मुक्त भारत, बीजेपी और कांग्रेस मुक्त भारत, वो हम मिल गेंगे जाए। आयोजित कारिकरता सम्मेलन में पहुँचे थे, जहाँ पहले तो तवर का कंग्रेस प्रेम छलकार, उसके बाद बिना नाम लिए हुड़ा से में सभी विरोधी दलों को जबरदस्त खरीखोटी सुनाई। तवर ने कहा कि आने वाले समय में हर्यणा के अंदर 45 दिनों की यात्रा निकालेंगे, जिसके बाद सभी दलों का सफाया कर दिया जाएगा। प्रेतनों विदेया, प्रेतनों विदेया, प्रेतनों विदेया। उसी के बढ़िया बढ़िया साती है, अर जिनको जो है लालचनी है, साब सुत्री छबी के लोग है, मैनत करने का जजबा है, जो दूसरे का शिकार, दूसरे की मैनत अपनी बना करके उसको नहीं खाना चाते है, उन सातियों को और दूसरी पाल्टियों में भी जो साति हैं बढ़िया बढ़िया ये पूरा कुनबा हम जोरे समय में जोड़ देंगे और 45 दिन की हमारी यात्रा जिस दिन शुरू होगी 45 दिन के बाद जब 90 विदान सबाब पूरी हो जाएंगी तो हमारे उमिद्वार भी और हमारा संग्ठन भी और हमारे साथी भी वो कॉंग्रेस बीजेपी से आके होंगे पीछममतब एनरजी को भी लेके आएंगे और बाकी पूरा सिस्टम गोवा के चुनाव के बाद पूरा सिस्टम यहां अरियाना में लगने वाड़ा है विरोधियों पर तवर का हमला यही नहीं थमा तवर ने कहा कि मैं तो अकेला ही इन पापियों का सर्वनाश करने के लिए काफी था अब तो शेरनी ममता दिदी भी उनके साथ है ऐसे में आने वाले समय में टीमसी भारत से कॉंग्रिस और भाजपा मुक्त मुहीम छेडेगी और ये काम सिर्फ ममता दिदी ही कर सकती है किसान का बेटा हूं दर्ती पाड का पाणी पीनाडा हूं मैं वही कहा रहा हूं ने केडी सिंग का चलो सबका अपना अपना रोल है उसका कोई और रोल होगा और हम जो है हम जब अकेले ही इन पापियों को खतम करने का संकल्प और बेडा उठाए हुए थे आप तो शेड़न ही हमारे साथ है करते हैं नास मैं कहां इन पापियों को अठाने का काम ही ममता जी करेंगे और किसी के बसकी बात नी किसी ने तो मैंने किसान आंदोलन का और चीनों किर्षी काले कानून वापस होने का उधारन इसलिए दिया कि अगर सारे किसान संग्ठन अलग-अलग काम करते अपनी व्यक्तिकत जो उनके हित थे या इगो थी उसको खतम नहीं करते और सारे ये कहते हम चोधरी हम चोधरी तो किसी ने किसी को चोधरी मान करके उसकी लीडरेशिप को स्वितार करना पड़ता है तब जा करके मामला होता है आज ममता जी के अलावा पूरे देश में कोई नहीं है, अखलेश हो, कोई और दूसरे साती हो, पूरे देश में कई मुख्यमंत्री ऐसे हैं, जो ममता जी की लीडरिशिप में आने वाले समय में इस देश से बाजबा राज को समाप्त करेंगे, कॉंग्रेस, मुक्त, भारत, पूरे देश की जनता परेशान है और वो भाजबा को सत्ता से हटाने के लिए बेकरार बैठी है, उन्होंने कहा कि कई राजों में विपक्ष मजबूत है, जनता के पास वικό प भी है, लेकिन कई राजों में विपक्ष खंडित है, और वहां टी-एम-सी मैडान में उतर कर भाजपा से लोहा लेने को तयार है विका हुआ है, सामने सरेंडर किया हुआ है तो कई बार विकल्प नहीं मिलता मैं पूरे देश की बात कर रहा हूँ लेकिन हम आने वाले समय में तिन्बूल कॉंग्रेस पूरे देश के अंदर अपना संग्ठन का विस्तार करेगी ममताजी के नेतरितों में हम अच्छे सयोगी ढूंडेंगे और हरियाना के अंदर अगली सरकार थिन्बूल कॉंग्रेस की सरकार वो आप लोगों के सयोग से पूरे हरियाना वासियों की सयोग से हमेरे 36 बरादरी का आशिरबात ले करके वो बनाने का हम काम देश अच्छे राज्यों में चुनावी घमासान के बीच हरियाना में सियासी हल्चल मचाने मैदान में उतरे अशोक तवर ने कई बड़े ऐलान और दावे किये हैं तवर का कहना है कि भाजपा की तानाशाही के आगे विपक्ष पूरी तरह से सरंडर है लेकिन TMC लगातार जनता के मुद्धों को उठाते हुए संगर्श कर रही है और एक दिन TMC ही देश में बदलाव लाएगी इतना ही नहीं तवर ने इस मौके पर ये भी दावा किया कि हरिणा में भी अगली बार TMC ही सरकार बनाएगी क्योंकि भाजपा, कॉंग्रेस, जेजेपी और इनेलो को जनता परक चुकी है जीन्र से अनिल कुमार पंजाब केसरी टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद